लेप्टो सेफलस अंड़े से पैदा होकर बाहर निकलती है तो उस वक्त इन्हें भी समुद्र के बाकी जीवों से बहुत अधिक खत्रा होता है लेकिन अंड़ों से बाहर आते ये मचली अपना शरीर पूरी तरह से ट्रांस्पेरंट कर लेती है यह आप इस मचली के आरपार देख सकते हैं आप सोच सकते हैं कि कितना अजीब होगा एक ऐसी मचली को देखना जिसको शरीर बिलकुल एक शीशे की तरह हो जाता है